इस tutorial में हम trigonometric ratios of complementary angles, उनका आपस में क्या रिलेशनशिप होता है उसके बारे में बात करेंगे। तो अगर ये मेरे पास एक राइट एंगल ट्रायंगल है जिसमें बी पे नाइन्टी डिग्री का एंगल है, तो एंगल ए और एंगल सी, एंगल ए और एंगल सी, इन दोनों का सम क्या हो जाएगा नाइन्टी डिग्री। तो ये दोनों एंगल्स आपस में क्या हो जाएंगे, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स। तो यानी कि मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ कि angle C is equal to ninety degree minus angle A. तो इस एंगल को नाइन्टी डिग्री माइनस ए लिखो या सिर्फ एंगल सी लिखो। अल्टीमेटली ये दोनों एंगल्स आपस में कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स हैं क्योंकि इन दोनों का सम जो है वो नाइन्टी डिग्री होगा। तो अब हम इसके बारे में बात करते हैं। ट्रिग्नोमेट्री में बहुत ही फ्रीक्वेंटली ये सारे रिजल्ट्स हम यूज़ करते हैं कि जैसे sine ninety minus A is cos A and similarly cos ninety minus A is sine A. तो ये ऐसा क्यों होता है, इसको हम इस tutorial में सीखेंगे और ये प्रूव करेंगे कि sine ninety minus A cos A होता है एंड सो ऑन। ये बाकी सारे रिजल्ट्स भी कैसे आते हैं इसके बारे में बात करेंगे। देखो, सबसे पहले मैं एक राइट एंगल ट्रायंगल ले लेता हूँ। तो ये मैंने ए बी सी एक राइट एंगल ट्रायंगल ले ली, बी पे मैंने राइट एंगल ले लिया, ठीक है। और मैं अब जैसे ए एंगल की बात कर रहा हूँ, ठीक है, ए एंगल की बात कर रहा हूँ तो यानी कि मैं इस एंगल की बात कर रहा हूँ। तो जब मैं ए एंगल की बात करूँगा तो ये वाली साइड मेरी परपेंडिकुलर हो जाएगी, ठीक है, और इसके साथ वाली साइड जो है ये बेस हो जाएगी, और नाइन्टी डिग्री के सामने वाली साइड जो है ये तो हाइपोटेन्यूज रहेगी ही रहेगी, ठीक है। अच्छा, अब मैं क्या करता हूँ कि पहले मैं वही लिख लेता हूँ जिससे हम याद रखते हैं इसको, से पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ठीक है, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। अब मुझे ये पता है कि ये जो है ये होता है साइन, फिर उसके बाद ये हो गया मेरा कॉस, और उसके बाद ये जो है ये क्या हो गया मेरा टैन, ठीक है। और मैं एक काम और करता हूँ, इन्हीं को उल्टा करके लिख देता हूँ, से हर हर बोले पंडित बद्री प्रसाद। तो ये जो है ये मेरा हो गया कॉसेक, यानी कि साइन का इन्वर्स। फिर उसके बाद ये जो है ये हो गया सीकेंट, और ये जो है ये क्या हो गया मेरा कोटेंजेंट, और इनमें ये लाइन भी आएगी हाइपोटेन्यूज ओवर परपेंडिकुलर, तो ये बीच में लाइन आएगी, ठीक है। अच्छा, ये बात हो गई। अच्छा, अब हम सबसे पहले वाले केस की बात करते हैं, ठीक है। मैं कॉस ए की बात करता हूँ। अगर मैं कॉस ए की बात करूँ तो कॉस ए का मतलब क्या है, बेस ओवर हाइपोटेन्यूज, ठीक है। और बेस क्या है, बेस मुझे पता है कि बेस ये है ए बी, तो ये हो गया ए बी ओवर हाइपोटेन्यूज, वो क्या है ए सी, तो ये इतना हो गया। चलिए ठीक है, ये बात हो गई। अब बात करते हैं साइन नाइन्टी माइनस ए की। देखो, ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है, तो यानी कि ये एंगल तो नाइन्टी डिग्री का होगा ही होगा। तो इसका मतलब ये है कि ये और ये, इन दोनों एंगल्स का सम कितना होगा, नाइन्टी डिग्री, ठीक है। तो इसका मतलब ये जो एंगल है, इस एंगल को क्या मैं ये भी लिख सकता हूँ कि ये नाइन्टी माइनस ए है, ninety degree minus A, ninety degree में से ए माइनस कर दूँ तो ये एंगल मिल जाएगा। तो ठीक है, ये बात भी हो गई। अब अगर मैं साइन नाइन्टी माइनस ए की बात कर रहा हूँ तो एक तरह से अगर देखा जाए तो मैं साइन सी की बात कर रहा हूँ, राइट। साइन सी यानी कि इस एंगल की बात कर रहा हूँ क्योंकि यही नाइन्टी माइनस ए है, ओके। और जब मैं इस एंगल की बात करूँगा तो इस एंगल की बात करूँगा तो इसके सामने वाली साइड ये जो है ये परपेंडिकुलर हो जाएगी, तो अब ये वाली साइड जो है ये परपेंडिकुलर हो जाएगी और इसके लिए ये वाली साइड बेस हो जाएगी, ठीक है। तो परपेंडिकुलर और बेस डिपेंड करता है कि आप कौन सा एंगल चूज़ कर रहे हो, ठीक है। तो जब मैं साइन नाइन्टी माइनस ए की बात कर रहा हूँ तो यानी कि मैं साइन सी की बात कर रहा हूँ, इस एंगल की बात कर रहा हूँ, तो this will be equal to perpendicular over hypotenuse. तो इसके लिए परपेंडिकुलर कौन सा हो गया मेरा, ए बी, और हाइपोटेन्यूज क्या है वो वही है ए सी। तो अगर आप देखोगे तो cos A B A B by A C और sine ninety minus A B A B by A C. So this implies cos A is equal to sine ninety minus A. तो यानी कि ये पहला पार्ट हमने प्रूव कर दिया कि cos A is equal to sine ninety minus A, right. तो बाकी सारे भी एग्जैक्टली ऐसे ही हैं। मैं एक और सॉल्व कर देता हूँ, let's say cot ninety minus A is equal to tan A. तो मैं सबसे पहले ये ले लेता हूँ, से कॉट नाइन्टी माइनस ए। देखो कॉट क्या होता है, मैंने यहाँ पे लिख रखा है, ये होता है बेस ओवर परपेंडिकुलर। तो बेस ओवर परपेंडिकुलर, तो जब मैं नाइन्टी माइनस ए की बात कर रहा हूँ तो यानी कि मैं एंगल सी की बात कर रहा हूँ। तो एंगल सी के लिए मुझे पता है कि मेरा बेस कौन सा है, बेस है ये बी सी, तो ये हो गया B C over perpendicular, perpendicular ये हो गया ए बी, ठीक है, ये हो गया। और अब हम बात करते हैं टेन ए की, तो टेन ए मेरा कितना आ जाएगा, टेन होता है परपेंडिकुलर ओवर बेस। अब मैं ए एंगल की बात कर रहा हूँ तो यानी कि मैं इस एंगल की बात कर रहा हूँ, तो इसके सामने वाली साइड ये परपेंडिकुलर हो गई। अब तो वो क्या है, परपेंडिकुलर क्या है, बी सी ओवर बेस, और बेस मुझे पता है कि इस एंगल के लिए ये है, वो हो गया ए बी, तो यानी कि ये दोनों आपस में बराबर हो गए। तो it means cot ninety minus A is equal to tan A. तो ये कुछ भी नहीं है, बहुत सिंपल सी बात है कि सीधी सीधी सी बात है। अगर इसको और सिंप्लीफाइड वे में देखना चाहो कि इस एंगल का टेन और इस एंगल का कॉट आपस में बराबर होते हैं। सिमिलरली इस एंगल का tan और इस एंगल का कॉट आपस में बराबर होते हैं। That's it. तो ये क्या है, trigonometric ratios of complementary angles. तो ये दोनों कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स हैं, ठीक है, दोनों एंगल्स मिलके नाइन्टी डिग्री का एंगल बनाते हैं, ठीक है। Angle A plus angle C, ये नाइन्टी डिग्री एंगल बनाते हैं। तो इसका मतलब इसका tan इसके कॉट के बराबर और इसका कॉट इसके tan के बराबर। सिमिलरली ये एंगल सी है तो सीकेंट ऑफ एंगल सी जो है वो कोसीकेंट ऑफ एंगल ए हो जाएगा और कोसीकेंट ऑफ एंगल सी जो है वो सीकेंट ऑफ एंगल ए हो जाएगा। सिमिलरली आप ये बाकी सारे जो हैं इसी से ही प्रूव कर सकते हो, ये बहुत सिंपल है, इसको आप खुद करके देखना आप, ठीक है। So that's it from this tutorial, keep watching Mathemafia.